लखनपूर जनपत अंतरगत एक आश्रित ग्राम ऐसा भी है जो बरसाथ के मौसम में एक टाकू के समान अलग थलग नजर आता है जाईस आश्रित ग्राम के नवासियों का संपर्क अपने ही संबंदित ग्राम पंचायच से पूरी तरह तूट जाता है मामला है लखनपूर दिकासफंद अंतरगत सुदूर वनांचल शेतर तिरकेला के आश्रित ग्राम धोंगा डांड का जहां इस आश्रित ग्राम के लोगों को बरसाथ के दिनों में मुख्य पंचायच से अलग जीवन बसर करना पड़ता है दरहसल हकीकत यह भी है कि तिरकेला और इस आश्रित ग्राम के मद्य से एक नदी बैती है जा नदी पर पूल निर्मान नहीं होने से साधन आभाव में बरसाथ के दिनों में इस आश्रित ग्राम का संपर्क अपने संबदित ग्राम से पूरी तरग तूट जाता है दोंगा डान के निवास्यों ने बताए कि नदी पर पूल बनाये जाने कई बार जन प्रतिनीदियों से इस सर्पन सचिप से मांग की गई कि परंतु आज तक मांग पूरी नहीं हो पाई ग्राम बाच्यों ने इस संबद में शाशन प्रिशासन का ध्याना कर्शन कराते वे नदी पूल पर बनाये जाने सहीत विबिन्न वेवस्ताओं को दुर्स कराये जाने की मांग की ताकि बविश्यों वे इस तरह की परिशानी का सामना ना करना पड़े परिशानी जाल वहां के पानी पीठा नाला के तुन सा नाला यह दोगा नाला तीर के लाना दीकर